हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? I hope करते हैं कि आप लोग एकदम अच्छे ही होंगे। जैसा कि फ्रेंड आपको पता होगा कि तीन साल के बाद इस बार रावण वध पोलो फील्ड में होने वाला है, जो कि आज के ही दिन रावण वध होने वाला है। तो आपको हम बताएं तो आज दुर्गा माँ भी उठने वाली है पाँच बजे के आसपास, चार बजे के आसपास दुर्गा माँ भी उठने वाली है विसर्जन के लिए, जो कि रात भर दुर्गा माँ घूमती है पूरा मुंगेर मार्केट में। उसके बाद फिर दूसरा दिन बारह एक बजे के आसपास दुर्गा माँ, बड़ी दुर्गा माँ का विसर्जन होता है। उसके बाद फिर कोई दुर्गा माँ विसर्जन होती है, मतलब मुंगेर की सारी दुर्गा माँ धीरे धीरे। और यहाँ दिखाएं तो अभी आपको बता देना चाहते हैं, तीन साल के बाद कोविड नाइन्टीन कोरोना के कारण तीन साल के बाद रावण वध बनाया जा रहा है, जो कि दुर्गा पूजा के टाइम में बनाया जाता था दसवीं के दिन में। तो यहाँ पे देखिए किस तरह से रावण वध यहाँ पे यहाँ बनाया जा रहा है, जो कि बन के तैयार हो चुका है। अभी खड़ा नहीं किया गया रावण वध को, जो कि अभी फिनिशिंग दिया जा रहा है रावण वध में। अभी पेपर साटा गया है। यहाँ पे आपको हम दिखाएं तो वहाँ पे एक रावण वध का टांग रखा हुआ है, जो कि बांधा जाता है। हर एक पार्ट को अलग अलग बनाया जाता है यहाँ पे रावण वध का, क्योंकि आपको पता होगा यहाँ पे रावण जो रहता है पोलो फील्ड का रावण मुंगेर में काफ़ी ज़्यादा बड़ा रावण रहता है और यहाँ पोलो फील्ड में काफ़ी ज़्यादा भीड़ लगता है। अगर हम यहाँ पे बताएं आपको तो लाखों के संख्या में यहाँ पे आदमी आते हैं रावण वध देखने के लिए। अगर आप आते होंगे तीन साल पहले रावण वध देखने के लिए तो आपको पता होगा कि कितना ज़्यादा मार्केट में और यहाँ रावण वध पोलो फील्ड में देखने के लिए कितना ज़्यादा भीड़ लग जाता है, जो कि आपको पता होगा। हम आपको बता देना चाहते हैं यहाँ पे पुलिस प्रशासन का भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मतलब तैनात किया गया है। और यहाँ दिखाएं तो रावण देखिए, रावण यहाँ पे किस तरह से मतलब अभी तैयार हो रहा है। और ये पोलो फील्ड का जो अगर बात करें लाइटिंग वगैरह का, तो पोलो फील्ड में लाइटिंग यहाँ पे लगाया जा रहा है और यहाँ बांस वगैरह साइड साइड घेरा गया है। वीआईपी लाइन के लिए आपको बता देना चाहते हैं दो सौ रुपया का जो ऐलान भी किया जा रहा था कि कहाँ से आप टिकट कटा सकते हैं, दो सौ रुपया का जहाँ पे पास आपको मिलेगा, आप आके रावण वध दे, देख सकते हैं। तो इसका मतलब क्या कि आपको वीआईपी लाइन एक दिया जाएगा, उस वीआईपी लाइन में आप जाके देख सकते हैं। पास वगैरह जो होता है उस पास को देखा के उसको वीआईपी लाइन उसके कहेंगे आप लोग, और उस वीआईपी लाइन में आप लोग जाके जस्ट एकदम सामने से रावण को देख पाएंगे और अच्छा से देख पाएंगे और रावण के साथ मतलब सेल्फी वगैरह भी ले सकते हैं। तो अगर बात करें हम रावण वध कब स्टार्ट होगा आज के दिन में, तो पाँच बजे टाइमिंग दिया गया है, छः बजे टाइमिंग बताया गया है, पाँच बजे बताया गया है। लेकिन आपको बता देना चाहते हैं भीड़ होने के कारण रावण वध हर साल पाँच बजे अगर बताया जाता है तो साढ़े चार बजे ही खत्म कर दिया जाता है रावण वध को जला के। लेकिन बता देना चाहते हैं इस बार छः बजे अनाउंस किया गया है। लेकिन हम आपको बता देना चाहते हैं घर से आप लोग साढ़े चार बजे निकल जाइए और पाँच से पाँच बजते बजते पाँच से पाँच दस होते होते आप लोग यहाँ पे पहुँच जाइए, तभी आप लोग रावण वध का पूरा सीन देख पाइएगा। नहीं तो छः से साढ़े छः होते होते रावण वध पूरा जल के खत्म हो जाएगा, सिर्फ आप बम का आवाज़ सुनिएगा यहाँ पे आके। तो फ्रेंड वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।